यहाँ पे हमारे पास डेटा दिया हुआ है और हमें पेस्ट करना है, पर जो सेल मर्ज किया हुआ है वो नहीं चाहिए। इसका सोल्यूशन जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें। हम डेटा को सिलेक्ट कर कॉपी करेंगे, कंट्रोल ऑल्ट वी प्रेस करेंगे, पेस्ट स्पेशल में फॉर्मूला एंड नंबर फॉर्मेटिंग पे क्लिक करेंगे। हम यहाँ देख सकते हैं कि जो सेल मर्ज हुआ था वो अभी नहीं है एंड डिजायर्ड रिजल्ट भी मिल गया है। एक्सेल में ऐसे फॉर्मूला एंड फंक्शन को सीखने के लिए Raj Singh Microsoft के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। वीडियो को लाइक करें और हाँ, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें जिसे उन्हें भी ये सीखने मिले।